मिशकार दोश्तो, डेट है आज की 9 अपरेल 2021, स्वागत है आपका डेली क्लास में, इस क्लास में हम 9 अपरेल के मोश्ट इंपोटेंट करेंट को कवर करेंगे, और इस डिसकेशन में हम 10 कोशनों को कवर करेंगे, इन 10 कोशनों के पीडेफ आप टेलिग्राम चैनल से करेंट सेलेक्टिड करेंट करेंड फिर को कवर कर रहे हैं, इसका पार्ट फर्स्ट और इसका पार्ट सेकेंड यह दोनों अप्लोड हो गए हैं, और इन दोनों वीडियो का लिंक, डिसक्रिप्शन वोक्स में आपको नीचे मिल जाएगा, उसी प्रकार से देखो इस वीड आपको नीचे मिल जाएगा और देखो एक एनॉसमेंट हो रहे हैं आज से इसी क्लास से हम स्टेटिक जीके भी स्टार्ट कर रहे हैं वीडियो के आखरी में स्टेटिक जीके के कुछ इंपोटेंट टॉपिक को कवर करेंगे डेली जैसे आज हम स्टार्ट कर रहे हैं गया है कि 7 अपरेल 2021 को किस देश के रक्षा मंतरी लेटिनेंट जनरल नाम क्या है नूरलान यर्मेक बेव फिर से बोलता हूं नूरलान यर्मेक बेव ने जोधपूर और जैसलमेर का दोरा किया तो बताएए इस को शंगा क्या अंसर सही है तो देखो जैसे कि आप जानते ह कजाकिस्तान के जो डिफेंस मिनिस्टर है नाम क्या है नूरलन यर्मेक बेव ये भारत की चार दिवसे यातरा पर आएवे हैं और इन्होंने 7 अपरेल 2021 को राजिस्तान के जोधपूर और जैसलमेर यहां का दोरा किया तो यह इसको शंगा सही आंसर है कजाकिस्तान और दे जो डिफेंस मिनिस्टर है राजना सिंग इनके साथ मुलकात भी करेंगे तो यह इसको शंगा सही आंसर है कजाकिस्तान अब कजाकिस्तान के एक बार आप लोकेशन देख लीजिए कहां पर है देखो यह है कजाकिस्तान इसकी अगर हम कैपिटल की बात करें तो कैपिटल कह पूचे जाते हैं लेकिन फिर भी एक बार नजर में हो तो यह अगर option में दिया जाएगा तो आप इसको easily solve कर सकते हैं अब देखो कजाकिस्तान जो है यहां से आप 2-3 fact याद रखेगा क्या एक तो इसकी सीमा कैस्पिंसी के साथ लगती है यह दो को यहां पर है कैस्पिंसी द नहीं गोबी डेजर जो है यह कजाकिस्तान में नहीं है यह मंगोलिया और चाइना के बोर्डर पे है अब चलते हैं अगले question की दरफ केंद्र ने किस राज्ये में 670 क्रोड की 14 राजमार्ग परियोजनाओं को मंजूरी दी है तो बिहाली में सेंटर ने जारकंड राज्ये में 670 क्रोड की 14 राजमार्ग परियोजनाओं को मंजूरी दी है तो डीस question का सही answer है जारकंड अब इसमें होगा क्या देखो इससे 127.93 किलोमेटर को मतलब इसका इसमें निर्मान किया जाएगा तो डीस question का सही answer है जारकंड अब जारकंड की location देखे आप कहा पर है यह है ज देख लेते हैं उत्तरपरदेश, बिहार, पश्चिमंगाल, ओडिसा और छत्तिजगड टोटल मिलाकर पाँच राजमार्ग के साथ जारकंड की सीमा लगती है कैपिटल की बात करें तो राची इसकी कैपिटल है यह देखे हैं पर लिखा हुआ है फोर्मिशन का भूईती 15 21 नॉम्बर 2000 में मुख्यमंत्री कोने हेमंत सोरेन, राजेपाल कोने द्रौबदी मुर्मू, 24 दिले हैं लोकसभा की 14 सीट, राजेसभा की 6, विधान सभा की 81 सीटे हैं, हाईकोट की बात करें, राची में हाईकोट हैं, जहांके मुख्यन अदिस हैं रभी रंजन, और इन पाँच राज्यों के साथ, जहारकंड की सीमा लगती है, चलते हैं अगले कोशन की दरफ, उस्मान सहले मुहमद किस देश के विधेस मंतरी हैं, बताइए, देखो इनका नाम चर्चे में इसलिए हैं, क्योंकि अभी ये भारत की विजिट पर आए वे थे, तो ये किस देश के फॉरेन मिनिस्टर हैं, तो यह है इडिटेरिया के, तो सीज कोशन का सही आनसर है, यह इडिटेरिया के फॉरेन मिनिस्टर है, नाम क्या है, ओसमान सहले मुहमद, और यह देखो इन्होंने 8 April 2021 को, जो हमारे external affairs minister है, डॉक्टर S. जयसंकर इनके साथ मुलकात भी की, फोकस इसके बारे में बात कर लेते हैं इधर Red Sea है, इधर Sudan इधर Digibuti, इधर Ethiopia अब पूछे जाता है इसकी capital क्या है तो देखो इसकी capital है Asmara question यहां से पूछ जाएगा अब देखो लगे हाथ, यहाई पर जो map की location है mapping उसको भी हम cover कर लेते हैं यह Red Sea है और इधर है Gulf of Eden इन दोने के बीच में यहाँ पर एक state है, इस state का नाम क्या है इस state का नाम है बावल मंदेव state, उसी प्रकार से यह Persian Gulf है और यहाँ पर है Gulf of Oman और यहाँ पर जो state है, यहाँ पर देखे इस state का नाम क्या है, state of Hormuz, यहाँ पर है state of Hormuz और नीचे है बावल मंदेव state अच्छा यह बताईए, Horn of Africa, इसके बारे में आपने सुना होगा इसमें चार देखाते हैं, क्या Eateria इसका पार्ट है या नहीं इस question का answer, आप बताईएगा comment box में खुश से, कि Horn of Africa में कितने देश आते हैं, और क्या Eateria इसका पार्ट है या नहीं अब चलते हैं सीधा अगले question की तरफ किस IIT के सोध करताओं के एक समूने डेंगू के सिग्र निदान के लिए एक उपकरन विक्सित किया है, तो अभी हाली में IIT, Delhi के जो देखो researchers हैं, इंका एक group है जिसने डेंगू का पता लगाने के लिए एक device को develop किया है, तो यह इस question का सही answer है, अब इससे होगा क्या एक घंटे के अंदर ही, डेंगू का पता लगा लिए जाएगा, अभी क्या होता है एक दिन का समय लग जाता है, डेंगू का पता लगाने के लिए, तो यह जो device है यह IIT, Delhi ने, मतलब IIT, Delhi ने develop किया है, कि इसके collaboration के साथ, तो collaboration किसका है ICMR, ध्यान से सुनिएगा ICMR, NIMR अभी जो NIMR है, इसका मतलब क्या है National Institute of Malaria Research और यह कहाँ परिष्टित है, यह Delhi में इस्टित है तो यह कोशन का सही आंसर है देखो, यह Institute भी पूछा आ सकता है यह Delhi में इस्टित है, अब बढ़ते हैं अगले कोशन की दरफ International Air Transport Association जिसका सोट नाम क्या है IATA के अनुसार, फरवरी 2021 में वैश्वेक यातर यातायात, फरवरी 2020 की इसी अविदी की तुलना में कितना प्रतिशत गिर गया है तो यह कितना गिरा है, 89% यह कोशन का सही आंसर है IATA का पूरा नाम क्या है देखो, पूरा नाम है इसका International Air Transport Association इसको फोर्मेशन कप किया गया था इस बोडी का घटन जो हुआ था यह हुआ था 1945 में कोशन यहां से उठेगा 1945 में इस बोडी का घटन हुआ था यह International Trade Association है एक कोशन आप याद, मतलब एक पूइंट यह याद रखेगा, दूसरा इसका मुख्या ले, यानि हेटकोटर यह कहां पर है चलते हैं अगले कोशन की तरफ किस राज्य यूटी ने Lab on Wheels कारेकरम सुरूप किया है तो अभी हाली में दिल्ली यूटी ने मतलब यह जो दिल्ली, केंदर सासिस प्रदेश है इसने Lab on Wheels प्रोग्राम को स्टार्ट किया है, इसका मकसद क्या है स्टार्ट करने का अगर हम आसान भासा में समझें तो देखो, रूरल और बैकवर्ड एरियास में जो स्टुडेंट है ना, उनको क्वालिटी ओफ एजुकेशन प्रोवाइड कराना यह इसका मेन फोकस है तो 20 कोशनग सही आंसर है डेली चलते हैं अगले कोशन की तरफ किस देश ने ताड के तेल के आयत पर प्रतिबंद लगाया है तो यह किस ने लगाया है अभी हाली में यह लगाया है श्री लंका ने श्री लंका ने पाल्म ओइल के जो import है इस पर ban कर दिया है अब स्री लंका की एक बार आप location देख लिजी कहाँ पर है देखो यह है श्री लंका की location यहाँ पर इसकी अगर हम capital की बात करें दो capital है एक क्या है स्री जया वर्दने पूरा कोटे यह इसकी legislative capital है दूसरी कोलंबो यह इसकी judicial और executive capital है और याद रखेगा कोलंबो इसकी largest city भी है currency कहा है श्री लंकान रुपी परधान मंत्री कोन है महीदा राजा पक्षे और प्रेजिडन कोन है गोतबे राजा पक्षे अच्छा यह बताईए हम्मन तोता पोर्ट यह कहाँ पर है तो याद रखेगा हम्मन तोता पोर्ट यह श्री लंका में सदन साइड में नीचे की साइड है यह हम्मन तोता पोर्ट अब चलते हैं अगले कोशन की तरफ हिंदुष्तान योनिलीवर लिमिटेड हुल के सहयोग से अखिल भारते ग्रामिन उत्यन समीती ABGUS ने किस राज्य के ढिंगी देखो यहाँ पर आएगा ढिंगी यहाँ पर गलत लिग्या है ढिंगी आएगा ढिंगी गाउं में एक जल प्रभंदन परियोजना का उधगाटन किया है देखो अभी इस से पिछले कोशन में मैंने साथ हम्मन तोता यह गलत बोल जाता हम्मन तोता पोट है याद रखेगा हम्मन तोता पोट तो बताएगे इस कोशन का क्या अंसर सही है इस एट्थ कोशन का तो देखो भी हाली में हिंदुष्टान योनिलिवर रिमिटेड एच यू एल के सहयोग से अखिल भारते ग्रामेन उत्यन समीती एबी जी उएस ने पंजाब के जो पटियाला में एक गाउं है धिंगी गाउं इस गाउं में एक जल प्रबंदन परियोजना का उधगाटन किया है तो याद रखेगा इस कोशन का सही आंसर सही है पंजाब इसमें होगा क्या अगर आसन भासा में समझें तो देखो जो वेश्ट वाटर है इसका रिशाइकल किया जाएगा इरिगेशनल परफसेस के लिए ग्राउंड वाटर को रिप्लेसिं किया जाएगा और रेन वाटर हर्वेश्टिंग की जाएगी तो सीज कोशन का सही आंसर है पंजाब अब चलते हैं अगले कोशन की तरफ किस राज्य में राज्य के सभी सरकारी कारेले अगले तीन महीनों के लिए सोमवार से सुक्रवार तक शप्ता में पाच दिन काम करेंगे तो भी हाली में कोवी नैंटिंग के जो केस दिन पे दिन बढ़ रहे हैं इसी को देखते हुए मध्यपरदेश की सरकार ने ये फैसला लिया है तो सी इसकोशन का सही आंसर है मध्यपरदेश अब मध्यपरदेश से सम्मदित जो पिछला करंट फैर है इसे हम कवर कर लेते हैं पहला पॉइंट क्या है देखो इंदोर के अंदर एक आत्म निरिभर भारत ट्रेनिंग सेंटर का उधगाटन किया गया इंदोर को सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री बनाने के लिए प्लास्टिक प्रिमियर लीग टूर्नामेट का आयोजंग किया गया रानी पद्मावती मेमोरियल ये भौपाल में बनेगा यूनेसको का जो मैन एंड वाइस्वेर प्रोग्राम है इसके अंदर पन्ना टाइगर इजर्व को शामिल किया गया है मद्यपर्देश ने एक नॉम्मर 2020 को अपना 65 इस्था अपना दीवस मनाया मद्यपर्देश ने एक इनिशिटिव चलाया है मतलब राज्य के अंदर वो लोग जो गलत मैटरिली बनाते हैं पिर मिलावटी मैटरिल को बना कर सप्लाई करते हैं तो उनके खिलाब सक्से सक्त कारवाई की जाएगी सेवन पॉइंट मिशन ग्राम उद्दे इसको लौंच किया गया मद्यपर्देश ने संकल्प अभियान शुरू किया मद्यपर्देश राज्य ने मेरा मास्क मेरी सुरुक्षा अभियान शुरू किया देखो यह जो नीचे के तीन पॉइंट है ना सेवन्थ एट और नाइंट यह तीनों पॉइंट इंपोटेंट है कोशन यहां से बन सकता है तो याद रखेगा मिशन ग्राम युद्दे संकल्प अभियान और मेरा मास्क मेरी सुरुक्षा अभियान इन तीनों को मद्यपर्देश की सरकार ने लोंच किया है चलते हैं अगले कोशन की तरफ भारते रेलवे ने 2020-21 के दोरान इस क्रेप बिक्री से कुल 4,573 क्रोड रुपे कमाए जो 2019-20 की तुलना में कितने प्रतिशत अधिक है तो इस कोशन का सही आंसर है 5.5 प्रतिशत देखो डाटा बेस्ट कोशन है इस कोशन में आप इसी प्रिकार से याद रखेगा सिर्फ आंसर याद रखेगा 5.5% कोशन सीधा सीधा एक्जा में पूछा जाता है तो देखो ये तो थे हमारे आज का करेंट फिर अब कल के कोशन जो आप से पूछे गए थे पहलो कोशन क्या है अप्रेल 2020 में किस देश के राष्टपती ने एक कानून पर हश्टाक्षर किये जिससे उन्हें फिर से राष्टपती के चुनाव लड़ने की अनूमती मिली तो रूस इसकोशन का सही आंसर है किस देश की महिले क्रिकेट टीम ने किसी भी प्रारूप में लगतार सबसे जादा जीत का रिकॉर्ड बना कर इतिहास रचा उस्टेलिय इसकोशन का सही आंसर है किस राज्जे सरकार ने राज्जे के सभी जिले में एर सैलून, लॉंडरी, धोबी गाटों पर प्रतिमा 200 यूनिट तक मुफ्त बिजली देने की घोशना की तो तेलंगा ने इसकोशन का सही आंसर है किस सहर में दो स्वीप ट्रॉम लौंच किये गए कलकत्ता इसकोशन का सही आंसर है किस राज्जे में बनाय जाएगा रामायन संग्राले तो ये बनाय जाएगा उत्तर परदेश में किस मंत्राले ने संकल्प से सिद्धी लौंच किया तो ये किया मिनिस्ट्री ओफ ट्राइवल अफेर्स ने अब ये तो थे हमारे कल के कोशन अब आज के कोशन जिनका आंसर आपको बताना है किस राज्जे सरकार ने इक कॉमर्स प्रमुक फिलिपकार्ड को एश्या में अपना सबसे वड़ा पूर्ति के इंदर इश्थापित करने के लिए 140 एकड़ भूमी के आवंटं को मंजूरी दी है कौन सा राज्जे इसकुली चातरों के लिए मासिक माइक्रो चातरवर्ती कारेक्रम शुरू करने वाला देश का पहला राज्जे बन गया है किसने हमारी सड़क एप लॉंच किया है राम कर्ण वर्मा को किस देश में भारत के अगले राजदूत के रुप में निव्ट किया गया है कोविन एंटिंग की चिंताओं के कारण कौन सा देश आगामी टोक्यो ओलंपिक में भाग नहीं लेगा प्रते एक वर्ष विश्व स्वास्ते दिवास कम मना जाता है तो इन 6 कॉश्चनों का अंसर आपको कमेंट बॉक्स में खुश से बताना है अब देखो ये तो टेह हमारी करेंट इफरेस से सम garbage कुछ इन्फरमिशन अब आज से हम क्श्टेटिक जीके भी शिटार्ट करने माले हैं और सबसे पहले हम हम स्टार्ट करेंगे पॉलिटि से और पोलिटिका सब्से इमपॉर्टेंट टोपिक नाम कैं AGI अब इंके बारे में समझते हैं है क्या सबसे पहले तो आप यह जाने जिए यह एक constitutional post है सविधानिक पद है सविधान का article 46 इंके बारे में जिक्र करता है कि अब नीचे वाली लाइन में क्या लिखा गया है highest law officer इससे आप क्या समझते हैं देखो highest law officer of India मतलब यह सरकार का सबसे वड़ा वकील है याद रखेगा यह एक सरकारी वकील है देखो आए दिन जो ख़बर आती है newspaper में कि जो सुप्रिम कोट है सुप्रिम कोट ने सरकार को फट परकार लगाई जाती है वो असली में इनी को लगाई जाती है और टरनी जनरल को तो अब समझते हैं के बारे में दूसरे point इनको appoint कोन करता है तो देखो इनकी जो नियुक्ति की जाती है यह president के द्वारा की जाती है अब देखना अब ध्यान से सुने का एक एक पॉइंट प उनको जिस प्रकार से appoint के जाता है उसी process को यहाँ पर अपनाया जाता है मतलब वही qualification इनको भी चाहिए देखो जब हम Supreme Court पढ़ेंगे तो तब पढ़ेंगे judge की क्या qualification होनी चाहिए appoint होने के लिए बस इतना याद रखेगा अभी की AGI को वही qualification चाहिए जिस प्रकार से judge को Supreme Court म appoint के जाता है आप other words में ये भी कह सकते हैं he must be citizen of India दूसरा किसी भी high court में ये 5 साल के लिए judge रहे हो या फिर किसी high court में ये 10 साल के लिए advocate या फिर वकील रहे हो या फिर ये president की मतलब जो राष्टपती है उनकी opinion में ये एक eminent jurist भी रहे हो तो ये तीन ये जो तीन method है ये चा fixed नहीं है question यहां से पूछ जाएगा याद रखेगा not fixed ये साविधान में fix नहीं किया गया है और नहीं इंका जो removal process है वो भी कहीं पर दिया नहीं गया है बस इतना दिया गया है कि article 76 और्टरी जनलर ऑफ इंडिया के लिए एक office provide करता है fifth point क्या है he holds office during the pleasure of the president इसका मतलब क्य है ये president की मर्जी से कभी भी रह सकते हैं और president की द्वारा इंको हटाया जा सकता है कुछ point तो यह है अब अगले point समझते हैं देखो यहां पर लिखा गया है he has the right of audience in all courts in the territory of India इसका मतलब क्या है इंडिया की territory में जितनी भी courts हैं उसको यह attend कर सकते हैं second point क्या है he has the right to speak and to take part in the proceedings of the both houses of parliament or the joint sitting and any committee of the parliament of which he may be named a member but without a right to vote इसका मतलब क्या है देखो मतलब यह है कि parliament के जो दोनों house हैं लोकसभा और राजसभा उनकी जो proceedings होती है उसमें यह बोल सकते हैं मतलब उसमें participate कर सकते हैं और उसमें यह बोल सकते हैं दूसरा जो joint sitting होती है joint sitting सविधान का article 108 इनके बारे में जिक्र करता है joint sitting क्या होती है कभी parliament में किसी बिल को लेकर गतिरोध आ जाये तो उस गतिरोध को उस deadlock को सुल जाने के लिए joint sitting की जाती है और दूसरा कोई ऐसी committee जिसमें इनका नाम हो उसको यह attend कर सकते हैं लेकिन या जैसे solicitor journal of India और दूसरा additional solicitor journal of India लेकिन article 76 इन दोनों पोश्टों के बारे में solicitor journal of India और additional solicitor journal of India इनके बारे में जिक्र नहीं करता है सुरिफ article 76 alternative journal of India के बारे में जिक्र करता है मतलब उससे ही deal करता है अब एजी जो ये और्टरनी जनल अफ इंडिया है ना ये एक सेंटरल कैबिनेट के मेंबर भी नहीं है ये भी आप याद रखेगा अब ये कुछ इंपोटन्ट आर्टिकल है जहां से कउशन पूछे जाता है जैसे आर्टिकल 76 ओटरनी जनल ओफ इंडिया आर्टिकल 88 ये क्या काम करता है पार्लेमेंट के हाउसिस और उसकी कमेटी उनसे सम्मधित जो ओटरनी जर्रल के अधिगार है उनके बारे में ये बताता है आर्टिकल 105 जिसमें power, privileges and immunities of ओटरनी जर्रल इनके बारे में बताई गई हैं तो ये तो ती हमारी देखो आज की discussion देखो इसमें हमने ओटरनी जर्रल ओफ इंडिया इनसे सम्मधित जो भी कोशन बनेजे उन सभी को हमने cover कर लिया है अब इससे question भार नहीं बनेगा अगर आपने इस topic को अच्छे से cover किया है और इसको ना आप एक दो बार और cover कर लेजेगा मतले इसको सुन लेना उससे क्या होगा ओटरनी जर्रल ओफ इंडिया से आपका एक भी कोशन गलत नहीं होगा तो फिलाल इस discussion को हम यहीं पर रोकते हैं Thank you